पहले बात करेंगे टीकम गड़की जहां पर घटिया निर्मान कारिय जहां घटिया निर्मान कारिय की वज़े से एक बार फिर से हर पूरा नहर टूट गई एक बार फिर से का मतलब ये कि पहले भी ऐसा हो चुका है और इस नहर के तूटने की वज़े से आसपास के खेतों में पानी भर गया 44 करोड की लागत से इस नहर का निर्मान हुआ था MP में नदी को तालाब से जोडने की ये पहली परियोजना है कुछ साल पहले भी हर पूरा नहर तोटी थी जैसे की खिसानों की मेनत पर पानी भिर गया था इसके बाद قरीब 8.70 लाख रुपय की लागत से हर पूरा नहर के मिन्टेनेंस का काम चल रहा था लेकिन जैसे इस नहर में पानी चोड़ा गया फिर से हर पुरा नहर तूट गई ऐसे में नहर के निर्मान को लेकर सवाल भी उठने लगे आखिर जब पहले भी ये नहर तूट चुकी थी तो मेंटेनेंस की दौरान इसका खयाल रखा कियो नहीं गया और जो मेंटेनेंस किया गया जिसकी लागती 8 करोर से ज्यादा सोची 44 करोर बनने में लगे और मेंटेनेंस में 8 करोर लग गए उसके बाद हालात कितने बुरे हो गए ये जरण देखिए इस वक्त हम मौझूद है हर पुरा जो नहर परियोजना है वो तूट गई है और लगभक 40 करोर रुपे की लागत से इस नहर का निर्मान हुआ था आप देख रहे हैं कि यह नहर कितनी घटिया तरीके की बनाई गई है जिसके कारण यह जगाय जगाय नहर तूट जाती है पिछले साल भी नहर दूसरी जगह तूट गई थी इस बार जैसे ही इस नहर से पानी छोड़ा गया तो यह नहर दूसरी बार तूट गई है आप देख रहे हैं कि नहर की गुणबत्ता कितनी घटिया है और नहर की जो जो इसकी पिचिंग की मौटाई है जो सिमें नहर का नर्माल किया गया था और बुंदेल खंड पेकिस से इस नहर का नर्माल किया गया था इस नहर के माध्यम से जिले के तेला चंदेली का तालाबों को जोड़ा गया था क्योंकि प्रदेश की सबसे पहली नहर परियोजना है जिस नहर से तालाबों को भरा जाना था न मेंटेनेंस के काम भी किया जा रहा था और लगभग 870 लाख रुपे की लागत से इसका मेंटेनेंस भी किया गया था और इस ठेगेदार को लगभग 3 करोड रुपे इसके पेमेंट भी कर दिये गए हो और लगभग 65% मेंटेनेंस का काम किया गया है लेकिन इसके घटिया नर खेत हैं उनमें पानी भर जाने की कारण कि ऐसा नुक्सान हो रहा है। वो भी आया जो जिस मत्से पैसा आया वहाँ उसके लिए भी बड़ी मशक्क्त करनी पड़ती है। लेकिन उसके बावजूद ये बता रहा है कि बावन करोड सतर लाख रुपे खर्च होने के बावजूद भी बार बार नहर खराब हो जाए। देखे प्रदेश की सबसे पहली नहर परियोजना है जो बुंदिलखंट प्रेकिस से बनाई गई थी। और इसको नर्मान को लेकर जब इसका नर्मान किया जा रहा था तो चालीस करोड रुपे की लागत से इस नहर का नर्मान कराए गया था। इसके बाद नब्भे इसके बाद आठ करोड सत्तर लाग की लागत से इसका अभी मेंटेनेंस का काम भी चल रहा था। लगभग 35 काम इसका पूरा हो गया और ठेकेदार को तीन लाख रुपे का पेमेंट भी किया जा चुका है। लेकिन इतना घटिया नर्मान कार हुआ है मेंटेनेंस का भी घटिया नर्मान कार किया जा रहा है। आज जहां नहर तूटी है वहाँ पे हम गए थे ग्रांड जीरो पर मैंने रिपोर्ट दिखाई थी और जो किसान है उनके खेतों में पानी भर गया था क्योंकि जब यह नहर तूटती है तो तमाम जो नहर का पानी है वो किसानों के खेतों में चला जाता है और जो खेतों में फसल गोई जाती है वो पूरी तरह नश्ट हो जाती है तो इस तरह कई किसानों की फसलें भी बरबाद हो गई है नहर का जो मेंटेनेंस का काम किया गया है बही घटिया नर्मानकारी किया गया है और तमाम जग़े नहर लीकेश दिखाई दे रहे हैं दूसरी जग़े एक तेरा तालावों को भरा जाने के लिए इसकी परियोजना बना कर पूरा प्रोजेक्ट बना कर तैयार किया गया था लेकिन इतना पैसा खर्च हो गया 44 करोड बुंदेल खंड पैकेज से चला गया फिर 8 करोड 70 लाख रुपए इसके मिंटेनेंस में चला गया पहले भी तूट गई तो यह तालावों को भरने के लिए इस नहर का निर्मान किया गया था या जेब भरने के लिए कि फिर से ऐसा घटिया बनाओ कि तूट जाए फिर इसका मेंटेनेंस करेंगे फिर जेब भरेंगे फिर तूट जाएगा फिर अपनी जेब भरेंगे मेंटेनेंस के नाम प लास तोर पर दिखाई दे रहा है जो पिचिंग है उस पर जो कंक्रीट और सिमिंट लगाया गया है वो कितना उसकी ठिकनेस कितनी पतली है तो इस बात से यह कहां जब जैसे इस नहर में पानी छोड़ा जाता है क्योंकि बदान भी काफी कमजोर है बदान भी घटिया तरीके किसानों का साफ तोर पर कहना है कि जो पिचिंग है तो पिचिंग अगर मजबूत होती पिचिंग अगर जो खंडे होते उससे लगाई जाती या इसमें तार डाला जाता सिमिंट और कंक्रीट के साथ लोहा डाला जाता तो साइद इस तरीके से ना फटती जब यह जैसे ही परसाथ के दनों में इस नहर से पानी छोड़ा जाता है तो दमाम जा गए लीकेज हो जाती फट्ट जिम्मेदार क्या रहे हैं कि लापरवाही है क्योंकि लापरवाही तो उसकी भी बनती है जिसने काम किया और उसके भी जिसने इस काम को चेक करके और ग्रीन सिगनल दे दिय हुआ है कि देखिए आज जो जम्मेदार अधिकारी हैं विभाग के एसडी और यह मौके पर जाकर नहीं रिक्षण किया इसके बाद उन्होंने कहा है कि ठेकेदार का अभी टाइम बार डियू है तो इसके बाद वही मैंटेनेंस करेंगे लेकिन गंभीर बात है कि जब इं खुला बिल्कुल ये कह दिया जाता है कि हाँ ये काम हो गया काम कंप्लीट होने के बाद भी चेकिंग जाच होती है ये तो सरकारी नियम है लेकिन इनका पालन कितना हुआ ये घटिया निर्मान बता रहा है शुक्रिया आपका राची विजज जानकारी के लिए 36 गड़ की अलग अलग इलाकों की बारिश की स्थिती आपको हम दिखा रहे हैं अलग अलग इलाकों में बारिश की वज़े से नदी नाले पूरे उपान पर चल रहे हैं और कई जगा तो आलन ये है कि पुलिया नहीं है और लोग जान जोकी में डालकर नाले को पार करने के लिए पलारी विकासखंड के छेरका डिहव में गाउं के बीचों बीच एक बड़ा बरसाती नाला पड़ता है नाले के इस तरफ गाउ है और नाले के उस तरफ स्कूल और हस्पताल है ऐसे में बच्चों को स्कूल जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है गाव तक एम्बुलिंस नहीं पहुँच पाती बारिश के दिनों में अभिभावक बच्चों को कंधे पर इसी तरीके से बिठा कर चार से पांच फीट का नाला पार करने करके स्कूल पहुचाते है मरीजों को भी जुगार के तहती नाले के पार ले जाया जाता है ग्रामीन कह रहे हैं कि नाले पर फुलिया निर्मान की मांग कई बार कर चुके कई बार गौहार लगा चुके मेताओं से अधिकारियों तक लेकिन अभी तक इसको लेकर कोई पहल भी नहीं हुई है नियूस 18 की टीम ग्राउंड जीरो पर पहुंची और हालात का जायजा लिया सालों से प्राब्राम भाई बहुत दिन्स हो गया है अभी तक के नाला बनने का नाम ही निले रहा है हमार पास कम से कम 30-35 बच्चा है लेकिन हम लोग रात भी में अस्पताल के लिए द्रोणा पर थे डाक्टर में छोटे मोटे इलाज के लिए जब भी हम लोग नाला प्रास करके आते हैं इसकूल जाने के लिए कितनी समस्या है यह बलोदा बजार जीले के छेरकाडी में आप देख सकते हैं तमाम बच्चे हैं और लगभग सीने जैसा इतना गढ़्धा ये पार करके जाते हैं इन गढ़्धों को पार करके इसकूल जा रहे हैं लेकिन प्रसास्तान और सिस्टम के अधिकारी को कुछ भी नजर नहीं आता बेटा रोज जाता सने इसकूल हाओ रोज जाता है रोज बढ़ाता है तो फिल बन कर देता है दूतीन पर यह यह देख सते कतना पड़ता भाई मैं 11 में हूँ भी अभी रोज नहीं जा पाते क्या है ना पानी के मिल्ब हिसाब से जाते हैं देख सकते हैं कितना गढ़ा है जैसे जैसे हम नाले को पार कर रहे हैं अभी कमर तक आ चुके हैं पानी अभी और इधर जाएंगे तो देखें गढ़ा किस तरह से यह बता रहा है कि जो सिस्टम है प्रसासन है आखिर क्या कर रही है इतने गढ़े में लोग स्कूल जा रहे हैं और कहीं न कहीं प्रसासन और सिस्टम के उन आला अपसरों को यह ध्यान देना चाहिए कि आखिर लापरवास सिस्टम आखिर नाले में पुलिया कब बनाएगा और लोगों की किस्मत कब बदलेगी समस्या है तो आम बात है समस्या होना आम बात है लेकिन बारिस के समय मे ये पुल के जो समस्या है आखिर कप समाधान होगी लिया जा देखने वाली बात होगी कि आगर सरकार और सिस्टम के आला अधिकारी कब तक सामने आएंगे केमराविन देवा के साथ योगेश यादाव न्यूज 13 बलादा बाजार योगेश यादाव बलादा बाजार से हमारे समधाता लाइव जुड़े हुए हैं सीधे उन्हीं के पास चलते हैं और उनसे बात करते हैं ये खबर का मर्म है महिला कह रहे थी आते हैं फोटो कीच कर चले जाते हैं कोई कुछ ने करता है जी मेरेकूल आपको बता दी कि देश की हकीकत कहती है स्वास्त और सिक्षा बेतर ना हो तो कहां का कुछ भुश्टो जोल हो सकता है क्योंकि स्वास्थ बेतर हो और सिक्षा बेतर हो तो कहीं न कहीं कुछ अच्छा इंतजाम हो सकता लेकिन इस गाउं में जो हम गाउं की तस्वीर आज सुबह आर बजे से न्यूजेटिन की टीम पूरी दिखा रही है वहां के स्वास्थ ना बहतर है ना सिक्षा ही बहतर है क्योंकि सिक्षा इस गाउं में लगभग 35 बच्चे जो आपने बाइट देखी है उस गाउं के उस महले की हकीकत है जो सूनों कहा है कि 35 बच्चे उस महले से पार होकर इस नाले से आते हैं लेकिन वो बच्चे स्कूल न सालाप प्रफिस्टा के समय बहुती बखुबी से सांदार तरीके से कई स्कूल में सालाप प्रफिस्टा मनाया लेकिन इस स्कूल का हाल कैसा होगा अगर बारिस में ऐसी स्थिति होगी बारिस की स्थिति हमने सुबह आठ बजे से लेकर अब तक दिखाई है लेकि आज की ही स् नाम है और हम गारॉंड-जेरो इसलिए हम गारॉंड-जेरो की तस्वीर दिखाते हैं ताकि तस्वीर बदल सके और हमने खबर दिखाई वैसे यह खबर और यह तस्वीरें शरमिंदा करती हैं उन लोगों को जो जो जिम्मेदार है उनको शरम आनी चाहिए और आई भी खबर दिखाने के बाद आई, नियूज 18 के खबर का बड़ा असर हुआ, बच्चों को कंधे पर नाला पार कराने की खबर जो दिखाई, खबर दिखाने के बाद प्रशासन की टीम पहुँची, नियूज 18 ने प्रमुकता से इस खबर को दिखाया, कलेक्टर दीपक सोनी ने पर एक्शन लिया, SDM समयत का ही आला अदिकारी मौके पर पहुँचे, उन्होंने जाइज़ा प्रमुकता, तो देखिए, ये तस्वीर है बलोदा बाजार की उस गाव की, और केवल ये 36 गड़का कोई बलोदा बाजार, एक मात्र जिला ऐसा नहीं है, जहां पर ये तस्व बनती हो, और जिले का एक मात्र गाव ऐसा नहीं है, जहां तस्वीर बनती हो, ऐसी तस्वीरیں, ऐसे नजारे जो है बारिश के मौसल में कई गावों के साथ ऐसा ही होता है, कई बार हम खबरे दिखाते हैं, बताते हैं कि गाव इस तरफ है, स्कूल उस तरफ है, अस्पताल उस तरफ है जाए तो कैसे जाएं योगेश हमारे साथ लगातार बने हुए है उनके पास चलते हैं योगेश खबर का असर हुआ कलेक्टर साहब जो है उन्होंने दौरा भी किया लेकिन सुधार नालेप ये नाला जो है इसके उपर पुलिया कब बनेगी इसका कुछ कहा गया क्योंकि महिला तो तब भी कह रही थी कि आते हैं फोटो खीच कर ले जाते हैं प्रसासन के अधिकारी किसले बैठे हुए है जनता के सिवा करने के लिए या फिर खुरसी पर मज़े लेने के लिए ये बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर जनता को आम जनता को इसकुली बच्चे को गरवती महिलाओं को स्वास्त सुधाओं को बेहतर तरीके से उप्चार क एक महा में सब कुछ बन सकता है लेकिन उसके लिए निर्ना चाहिए निर्ना लेना है उसके बाद अधिकार को काम होगा लेकिन अब देखना ये होगा कि इस बारिस के बाद भी आखिर किया उमीद चाही है न्यूज जर्टी ने तो अपनी खबर प्रमगता से दिखाई है लेकिन आने वाले बारिस में क्या होगा ये भी एक बहुत बिलकुल तस्वीर बदलनी चाहिए है हमारी कोशिश यही है कि ग्राउन जीरो पर जो दिक्कते जो परिशानी है वो हम दिखाते हैं और दिखाने के बाद तस्वीर में बदला हो अधिकारी जिसके लिए बैठे ह हैं वो अपनी जिम्हेदारी को निभाएं बहुत शुक्रिया आपका इस बाची जानकारी के लिए हमारे सयोगी योगेश जोले हुए थे वक्त यहां पर एक छोटे से ब्रेक का है लोट रहें